नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। मैं हूं आपके साथ अनु सिंह। खबरों की शुरुआत इस वक्त की बड़ी खबर से। भदोही से बड़ी खबर मिल रही है। बाहुबली विजय मिश्र जेल में रहकर लड़ेंगे चुनाव। निर्दलीय चुनाव मैदान में उतर सकते हैं विजय मिश्रा। ज्ञानपुर सीट से भाजपा प्रत्याशी के रूप में अन्य नाम की चर्चा भी हो रही है। इस वक्त की ये बड़ी खबर दे रहे हैं, निर्दलीय चुनाव मैदान में उतर सकते हैं विजय मिश्रा। जहां भदोही में बाहुबली विजय मिश्र जेल में रहकर ही चुनाव लड़ेंगे। इस वक्त की ये बड़ी खबर, निर्दलीय ही वे मैदान में एंट्री मार सकते हैं। ज्ञानपुर सीट से भाजपा प्रत्याशी के रूप में अन्य नाम की चर्चा है। इस वक्त की ये बड़ी जानकारी भदोही से मिल रही है, जहां बाहुबली विजय मिश्र जेल में रहकर ही चुनाव लड़ेंगे। निर्दलीय चुनाव मैदान में उतरने की सुगबुगाहट है। बढ़ेंगे आगे। कल कानपुर देहात में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पहुंचेंगे। अकबरपुर में pm modi की एक रैली होने वाली है। कल दोपहर 12 बजे प्रधानमंत्री मोदी यहां रैली करेंगे। कानपुर देहात में तीसरे चरण में चुनाव है, जहां कल दूसरे चरण के लिए वोटिंग होगी और अब तीसरे चरण के प्रचार पर सभी की निगाहें हैं। लेकिन इन सब में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की रैली खासा चर्चाओं में है। कानपुर देहात में कल के बाद आपको बता दें कि पीएम की जो रैली होगी, धुआंधार प्रचार होगा। कल दोपहर 12 बजे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अकबरपुर में एक रैली करेंगे। तीसरे चरण में चुनाव है कानपुर देहात में और वहां प्रत्याशी के पक्ष में वोटों की अपील होगी। दूसरे चरण का प्रचार थमने के बाद आज सियासी दिग्गज आगे के चरणों को लेकर प्रचार करने के लिए अलग अलग जिलों में जुटेंगे। इसमें CM Yogi, akhilesh yadav समेत असदुद्दीन ओवैसी और केंद्रीय मंत्री Rajnath Singh भी आज यूपी में प्रचार करते हुए नजर आएंगे। CM Yogi आज तीसरे चरण के लिए एटा, फर्रुखाबाद और औरैया में जनसभाएं कर प्रत्याशियों के पक्ष में माहौल तैयार करेंगे। तो वहीं केंद्रीय रक्षा मंत्री Rajnath Singh आज पांचवें चरण की सीटों के लिए बाराबंकी में चुनाव प्रचार की कमान संभालेंगे। वहीं सपा अध्यक्ष akhilesh yadav तीसरे चरण के लिए आज अपना विजय रथ लेकर पहुंचेंगे हाथरस, कासगंज और एटा। साथ ही एआईएमआईएम अध्यक्ष असदुद्दीन ओवैसी और जन अधिकार पार्टी अध्यक्ष बाबू सिंह कुशवाहा आज फिरोजाबाद में संयुक्त जनसभा कर भागीदारी परिवर्तन मोर्चा के प्रत्याशी बबलू सिंह के लिए वोटों की अपील करेंगे। तो चार तस्वीरें दिखा रहे हैं। जैसे जैसे चरण बढ़ रहे हैं वोटिंग के लिए आगे, उसी तरह से प्रचार की जो कमान है वो भी तमाम दिग्गज पार्टियों के लेकर आगे बढ़ रहे हैं। akhilesh yadav से लेकर योगी आदित्यनाथ, असदुद्दीन ओवैसी और Rajnath Singh आज प्रचार करेंगे।
तो तीसरे चरण के लिए आज धुआंधार प्रचार करेंगे सीएम योगी आदित्यनाथ। वे एटा और फर्रुखाबाद में पहुंचेंगे, चुनावी रैलियां यहां करेंगे। औरैया में भी एक जनसभा को सीएम योगी आदित्यनाथ संबोधित करने वाले हैं। तीसरे चरण के लिए आज धुआंधार प्रचार करने सीएम योगी आदित्यनाथ उतर रहे हैं। इसमें खास एटा और फर्रुखाबाद की रैलियां हैं। औरैया में एक जनसभा को सीएम योगी संबोधित करेंगे और आज जहां सीएम योगी आदित्यनाथ के तमाम कार्यक्रम हैं प्रचार के, इससे पहले वे डोर टू डोर प्रचार भी करते रहे हैं और अब तीसरे चरण के प्रचार के लिए उत्तर प्रदेश का जो चुनाव है वो बढ़ रहा है और इसी तरह सीएम योगी आदित्यनाथ के कार्यक्रम भी आज बढ़ेंगे। सीएम योगी ने बच्चों के साथ एक फोटो शेयर की है। ट्विटर पर सीएम योगी आदित्यनाथ ने एक फोटो शेयर की है, लिखा है, प्यारे बच्चों खूब पढ़ो खूब बढ़ो, आप ही नए भारत के भविष्य हैं, आपकी सुरक्षा हमारा संकल्प है। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने आज ही एक फोटो ट्वीट की है और उसके साथ ही बच्चों के लिए यह भी लिखा है कि आप नए भारत का भविष्य हैं, आपकी सुरक्षा हमारा संकल्प है, आप खूब पढ़ें खूब बढ़ें। तो सीएम योगी ने क्या ट्वीट किया है ये आपको दिखाते हैं। देखिए, ये फोटो ट्वीट किया और साथ ही लिखा, प्यारे बच्चों खूब पढ़ो खूब बढ़ो। सीएम ने आज ये ट्वीट किया है। इससे पहले भी जब सीएम डोर टू डोर प्रचार कर रहे हों या फिर अन्य कार्यक्रमों में शामिल हो, जब भी उन्हें मौका मिलता है तो वे बच्चों के पास जरूर जाते हैं। और इसके अलावा सीएम योगी ने आज कई और भी ट्वीट किए। क्या उन्होंने ट्वीट्स में लिखा है ये भी आपको बताते हैं। सीएम योगी ने लिखा, प्राचीन मानव सभ्यता की विकास भूमि महाभारत युगीन स्मृतियों को संजोए महान संत बाबा नीम ककोरी महाराज की तपोस्थली तथा मां गंगा के तट पर बसे जनपद फर्रुखाबाद में आज मैं उपस्थित रहूंगा। फर्रुखाबाद वासियों से संवाद के लिए मैं अत्यंत उत्साहित हूं। आज फर्रुखाबाद जाने से पहले वहां के लोगों को यह संदेश सीएम योगी ने दिया है। साथ ही अगला ट्वीट लिखा, भाजपा सरकार में जहां निर्धनों के आवास पर प्रसन्न साकार हो, जो उनका स्वप्न है वो साकार हुआ है। पक्के घर की चाबी ने उनके जीवन में प्रगति का नव प्रभात लाने का कार्य किया है। फर्रुखाबाद में PMAY व मुख्यमंत्री आवास योजना के अंतर्गत 16,741 गरीबों को आवास प्रदान कर हमारी सरकार अंत्योदय के संकल्प को सिद्ध कर रही है। ये भी एक ट्वीट लिखा। इसके आगे भी सीएम ने एक और ट्वीट लिखा जिसमें उन्होंने कहा, भाजपा सरकार गरीबों को संबल प्रदान करने हेतु प्रतिबद्ध है। जनपद फर्रुखाबाद में 1,71,829 लाभार्थी आयुष्मान भारत गोल्डन कार्ड से 5 लाख तक के निःशुल्क उपचार की सुविधा प्राप्त कर रहे हैं। आरोग्यता के अमृत से जन जन को अभिसिंचित करना हमारा संकल्प है। तो सरकार किस तरह से कार्य कर रही है, जहां गरीबों से लेकर उनके आवास, उनके स्वास्थ्य का ख्याल रखा जा रहा है। एक और ट्वीट सीएम ने लिखा, कहा भारत भूमि के अनेक पौराणिक, आध्यात्मिक एवं ऐतिहासिक संदर्भों की स्मृति भूमि तथा स्वाधीनता संग्राम के अमर क्रांतिकारियों की तपोस्थली जनपद एटा में मुझे आज आप सभी के बीच रहने का अवसर मिल रहा है। एटा वासियों का सुशासन के प्रति समर्थन नए उत्तर प्रदेश की नींव को मजबूती प्रदान करता है। तो आज फर्रुखाबाद और एटा सीएम को जाना है, उससे पहले उन्होंने ये ट्वीट लिखे। और चलिए अब मुख्यमंत्री के बाद बात करते हैं उत्तर प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री akhilesh yadav की। तीसरे चरण के प्रचार अभियान में akhilesh yadav भी जुटे हुए हैं। आज वे 4 जिलों में रैली करेंगे। akhilesh yadav आज 4 जिलों में रैली करने जा रहे हैं। इसमें शामिल है हाथरस, कासगंज, एटा और फिरोजाबाद। इन 4 जगह पर रैली akhilesh yadav की होगी। चारों जिलों में जनसंपर्क अभियान akhilesh yadav चलाएंगे। इससे पहले भी वे अपने विजय रथ पर सवार होकर वेस्टर्न यूपी में कई जगहों पर जनसभाएं कर चुके हैं, प्रेस कॉन्फ्रेंस कर चुके हैं, कई उनके कार्यक्रम लगे हैं। और अब तीसरे चरण के लिए ये प्रचार चल रहा है, जिसमें आज akhilesh yadav हाथरस, कासगंज, एटा और फिरोजाबाद जाएंगे। यूपी विधानसभा चुनाव के तीसरे दौर के प्रचार के लिए कल प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कन्नौज पहुंचे, जहां पर उन्होंने न सिर्फ विपक्ष पर निशाना साधा बल्कि आएंगे तो योगी है का नारा भी दिया। pm modi ने सपा के गढ़ माने जाने वाले कन्नौज में हुंकार भरी और दावा किया कि पहले चरण के मतदान के बाद ही परिवारवादियों की नींद हराम हो गई है।
कन्नौज के सभी भाइयों बहनों को मेरा आदरपूर्वक नमस्कार। आज कन्नौज की मां अन्नपूर्णा की धरती पर
तीसरे चरण के लिए pm modi की हुंकार,
भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में एक अभूतपूर्व लहर मैंने देखी है।
कन्नौज से विरोधियों पर सीधा प्रहार,
घोर परिवारवादियों को सपने दिखना बंद हो गए हैं।
आएंगे तो योगी ही नारे से विपक्ष पर तंज।
आएंगे तो योगी ही।
तीसरे चरण के लिए pm modi का ऐलान जंग।
भारत माता की, भारत माता की।
यूपी विधानसभा चुनाव के दूसरे चरण का प्रचार थम गया है और pm modi ने अब तीसरे चरण के प्रचार की बागडोर संभाल ली है, जिसके तहत वो चुनाव प्रचार के लिए कन्नौज पहुंचे, जहां पर उन्होंने जनसभा को संबोधित किया और विरोधियों पर एक के बाद एक कई हमले किए। pm modi ने विपक्षी दलों पर परिवारवादी होने का आरोप लगाया और दावा किया कि पहले चरण के मतदान के बाद परिवारवादी पार्टियों की नींद हराम हो गई है।
घोर परिवारवादियों को सपने दिखना बंद हो गए हैं। पता है क्यों? इसलिए कि उनकी नींद हराम हो गई है। वो लोग सोच रहे थे कि जातिवाद फैलाकर, संप्रदायवाद फैलाकर वोटों को बांट देंगे।
जनसभा को संबोधित करते हुए pm modi ने जहां विपक्ष पर परिवारवाद वाला हमला बोला, तो दूसरी ओर आएंगे ही योगी के नारे के साथ विरोधियों पर तंज भी कसा।
मैं आपसे एक बात कहूंगा
pm modi ने कहा कि CM yogi ने यूपी के विकास को बुलंदी तक पहुंचाया है।
कि मैं
ऐसे में यूपी की जनता 2022 में भी उन पर ही भरोसा करेगी।
लड़ाई इस बात की नहीं है कि किसकी सरकार बनेगी। उत्तर प्रदेश हो, गोवा हो, उत्तराखंड हो, जहां जहां बीजेपी के पक्ष में मुझे वहां कार्यक्रमों के लिए जाना हुआ, भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में एक अभूतपूर्व लहर मैंने देखी है। सरकार नहीं बनेगी,
pm modi ने कहा कि योगी सरकार के पहले यूपी में अक्सर दंगे होते थे और लोगों को इसका खामियाजा उठाना पड़ता था, लेकिन योगी सरकार के पिछले 5 साल के कार्यकाल में यूपी में एक भी दंगा नहीं हुआ, जो बड़ी उपलब्धि है।
पूरा यूपी जानता है, पूरा देश जानता है, आएंगे तो ही आएंगे तो। वो लोग सोच रहे थे कि जातिवाद फैलाकर, संप्रदायवाद फैलाकर वोटों को बांट देंगे, लेकिन मुझे खुशी है कि यूपी के लोग माफियावादियों, दंगावादियों के खिलाफ एकजुट होकर वोट कर रहे हैं। ये एकजुटता दंगावाद से मुक्ति के पक्ष में है।
यूपी विधानसभा चुनाव के लिए pm modi के ताबड़तोड़ दौरे जारी हैं। pm modi चुनाव प्रचार के लिए जहां भी पहुंच रहे हैं, वहां से इशारों में सपा और कांग्रेस पर परिवारवादी होने की तोहमत लगा रहे हैं, साथ ही बसपा पर भी हमले बोल रहे हैं। pm modi का ऐसा ही अंदाज कन्नौज में भी देखने को मिला, जहां पर उन्होंने विरोधियों पर जमकर बयानों के बाण चलाए। Bureau report, ABP Ganga.
बड़ी खबर आपको बताते हैं, जहां mayawati ने भाजपा पर बड़ा हमला बोला है। विकास के दावों को लेकर mayawati ने सवाल उठाए हैं। भाजपा का विकास का दावा कितना उचित, mayawati ने सवाल उठाया। कहा, इंडिया शाइनिंग का भाजपा का दावा कितना उचित है।
mayawati ने एक ट्वीट लिखा है और क्या है उनके ट्वीट में ये आप भी देखिए। उन्होंने लिखा, कर्ज में डूबी घुटन का जीवन जीने को मजबूर किसानों द्वारा आत्महत्या की खबरें विचलित करती हैं, किंतु अब बेरोजगार युवाओं द्वारा भी आत्महत्या करने की विवशता ने राष्ट्रीय चिंता, बेचैनी व आक्रोश को और बढ़ा दिया। फिर भी विकास व इंडिया शाइनिंग आदि जैसा भाजपा का दावा कितना उचित। एक और ट्वीट उन्होंने लिखा है। अगले ट्वीट में क्या कहती हैं mayawati ये भी देखिए। उन्होंने लिखा, साथ ही भाजपा द्वारा संसद में भी बेरोजगारी की ज्वलंत राष्ट्रीय समस्या से इनकार करना इनकी ये गलत व अहंकारी सोच नहीं है तो और क्या है। कौन युवा बेरोजगारी का ताना व अपमान सहना चाहता है। भाजपा के लोग अपनी संकीर्ण सोच व मानसिकता को त्यागें, तभी देश का कुछ भला संभव। mayawati ने ये ट्वीट किए हैं और भाजपा पर निशाना साधा है। बढ़ेंगे आगे। देहरादून में निर्वाचन आयोग ने मतदान की तैयारियां तेज कर दी हैं। इसी कड़ी में आज जिले की सभी 10 विधानसभा सीटों के लिए पोलिंग पार्टियां रवाना हो रही हैं। हालांकि चकराता और मसूरी के लिए पोलिंग पार्टियां पहले ही भेजी जा चुकी हैं। ABP Ganga संवाददाता पंकज पांडे की ये रिपोर्ट देखिए।
उत्तराखंड में कल होने वाले मतदान के लिए पोलिंग पार्टियों की रवानगी का सिलसिला शुरू हो गया है। मेरे पीछे आप देखेंगे तो यहाँ तमाम जो पोलिंग पार्टियां हैं वो अलग अलग हिस्सों से पहुँच गई हैं और उनको यहाँ से जो तमाम उपकरण होते हैं उनको दिए जा रहे हैं और यहाँ से वो उपकरण लेकर ईवीएम मशीन और अन्य जो सामान है उनको लेकर यहाँ से अपने पोलिंग स्टेशन पर रवाना हो रही हैं। सुबह का वक्त है और इस वक्त तमाम जो पोलिंग पार्टियाँ हैं जिनको अलग अलग स्थानों पर जाना है उनके सुबह से ही यहाँ से रवानगी का सिलसिला शुरू हो गया। और आप देखेंगे तो ये कैंट विधानसभा क्षेत्र का जो एरिया है उसके लिए तमाम जो कर्मचारी हैं उनको यहाँ से सामान दिए जा रहे हैं और यहाँ से ईवीएम मशीन, उसके अलावा जो अन्य उनके उपकरण हैं उनको लेकर यहाँ से वो अपने पोलिंग स्टेशन के लिए रवाना हो रहे हैं। और इसके बाद भी ये कहा जा सकता है कि क्योंकि देहरादून शहर का जो एरिया है, देहरादून जो शहर है वो क्योंकि शहरी एरिया है तो वहाँ पर जाने के लिए बहुत ज़्यादा वक्त नहीं लगेगा, इसलिए कई तो पोलिंग पार्टियाँ हैं वो तकरीबन यहाँ से 12 से 1 बजे के बाद भी रवाना होंगी। लेकिन अभी क्योंकि सुबह का वक्त है और यहाँ अगर हम देहरादून की चकराता और मसूरी विधानसभा क्षेत्र की बात करें तो वहां के लिए पोलिंग पार्टियां कल यानी कि 12 तारीख को यहां से रवाना हो चुकी हैं। उसके अलावा अगर आप प्रदेश भर की बात करें तो प्रदेश भर में भी जो पोलिंग पार्टियां हैं तकरीबन 600 ऐसे स्टेशन हैं जहां पर पैदल लोगों को चलना होगा पोलिंग पार्टियों को, तो वो पोलिंग पार्टियां 11 तारीख को यहाँ से रवाना हो चुकी हैं, अलग अलग स्थानों से रवाना हो चुकी हैं। इसके साथ साथ अगर आप पूरे प्रदेश भर की बात करें तो तकरीबन 11,647 पोलिंग स्टेशन बनाए गए हैं जिनको 276 जोन में बांटा गया है, 1447 सेक्टर तैयार किए गए हैं जिसमें अलग अलग तरह से कर्मचारियों की और तमाम सुरक्षाकर्मियों की ड्यूटी लगाई गई है। कल 14 तारीख को मतदान के लिए निर्वाचन आयोग पिछले लगभग 15 दिन से तैयारी में जुटा हुआ था, किसी भी तरह की तैयारी ना हो, ईवीएम मशीनों का निरीक्षण किया जा रहा था। इसके अलावा तमाम जो कर्मचारी हैं जिनकी ड्यूटी मतदान के लिए लगाई गई हैं उनको भी प्रशिक्षित किया जा रहा था ताकि किसी तरह की दिक्कत ना हो। अब कल 14 तारीख का इंतजार करना होगा क्योंकि 14 तारीख राजनीतिक पार्टी के लिए बहुत महत्वपूर्ण दिन होने वाला है। मतदान होगा, प्रदेश भर से तमाम जो मतदाता हैं वो मतदान करने के लिए आएंगे। तकरीबन 81,76,000 के करीब पूरे प्रदेश भर में मतदाता हैं जो अपने एक नई सरकार चुनने जा रहे हैं और अपने विधायक को चुनेंगे। देहरादून से अपने सहयोगी निशांत चौहान के साथ पंकज राणा, ABP Ganga.